अस्सलाम वालेकुम जी। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि डेटा का लाइफ साइकिल क्या होता है, यानी कि डेटा अगर हमारे पास आ रहा है तो उसका लाइफ साइकिल क्या है, किस तरीके से आप डेटा को चेक करते हैं, स्टोर करते हैं या किस तरीके से मैनेज करना होता है। ठीक है, तो एज ए dataanalyst आपको ये पता होना चाहिए। सबसे पहला होता है आपने प्लानिंग फेज में जाना होता है, यानी कि प्लान करना है। इसमें क्या करते हैं, आप डिसाइड करते हैं what kind of data is needed and how it will be managed, ठीक है, and who will be responsible for it. Planning के ऊपर आप सारा प्लान करते हैं लोगों की जॉब से रिलेटेड कि किसने क्या काम करना है और प्लान किस तरीके से करना है, मैनेज किस तरीके से करना है, स्टोर कैसे करना है और इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है। सेकंड फेज आपकी होती है कैप्चर की, क्या आप अक-, असल में डेटा को कलेक्ट करते हैं या डेटा को कैसी वेराइटी के अंदर डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू लेके आते हैं जो हमारे लिए यूजेबल होता है। ठीक है, तो इस स्टेज के ऊपर आप डेटा को कलेक्शन या डेटा की मैनेजमेंट होती है जो आप लेके आते हैं अपने लिए। ठीक है, तो इसको डेटा स्क्रैपिंग या हम डेटा एक्सट्रैक्शन भी बोल देते हैं। फिर तीसरी स्टेज होती है मैनेज की। इस स्टेज के अंदर आप असल में डेटा को मैनेज करते हैं, इसमें आप केयर करते हैं डेटा की, उसे मेंटेन करते हैं एंड इसमें ये भी डिटरमाइन किया जाता है कि डेटा कहाँ पे स्टोर होगा और कौन से टूल्स के थ्रू आप उसे यूज़ कर सकते हैं और उसे मैनेज करेंगे। और इस पॉलिसी के ऊपर सभी dataanalyst को एक कंपनी के अंदर रहना पड़ता है। सेकंड है जी एनाल-, एनालाइज, यानी कि इसके अंदर आप एनालिसिस करेंगे। फोर्थ है, sorry not second, use the data, आप डेटा को चेक करते हैं और फिर आप उसको सॉल्व करने के लिए जो आपकी प्रॉब्लम्स है अपनी कंपनी के अंदर उसके अंदर आप इसको यूटिलाइज करते हैं। Then you make decisions out of it and then support the business goals. तो आप ये सारा काम जो है data analysis के अंदर करते हैं, यानी कि फोर्थ स्टेप के अंदर। जब आपका ये वाला काम कंप्लीट हो जाता है, यानी कि ये वाला काम आपका कंप्लीट हो गया, then you will go towards the fifth phase, जिस, uh, फिफ्थ स्टेप जिसका नाम है जी आर्काइव करना डेटा को। आप डेटा को आर्काइव करते हैं, यानी कि आप keep relevant data stored for longer terms and future references, यानी कि आपका काम अब खत्म हो गया, then you still save this data for future goals. हो सकता है फ्यूचर में कभी आपको ज़िंदगी में ज़रूरत पड़ जाए, तो इसको बोलते हैं आर्काइव करना, ऐसी जगह पे जहां से कभी ज़रूरत के वक्त दोबारा से निकाला जा सके। Then we go towards destroy. अक्सर औकात अक्सर कंपनी का डेटा जो होता है उसकी एक लिमिट होती है, एक लाइफ होती है कि आपको तीन साल के बाद डेटा को रिमूव करना पड़ता है। तो remove data from the storage and delete any shared copies of the data. तो अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ जाएं तो यहाँ पे ये डेटा प्राइवेसी की पॉलिसीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, यानी कि आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, they have mention in their job कि जनाब आपका छः माह बाद जो है वो डेटा जो है वो हम रिमूव कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे, वो बेशक डिजिटल हो, वो बेशक कॉपीज़ की फॉर्म में हो। ये सेम ऐसे ही काम करता है जैसे क्रशर्स आपने देखे होंगे डिफरेंट किस्म के जो आपकी ऑफिसेज के अंदर होते हैं, जिससे आप अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को क्रश करते हैं ताकि और कोई उसे यूज़ ना कर सके। कीप इन माइंड ये जो छः स्टेजेस हैं ये डेटा का लाइफ साइकिल है, डेटा का लाइफ साइकिल है, not about data analysis life cycle. Data analysis के लाइफ साइकिल में आपके पास ये वाले स्टेप होते हैं, ask, prepare, process, analyse, share and act. ये भी छह प्रोसेसेस हैं, ये वाले जो छह प्रोसेसेस हैं ये डेटा के हैं। मतलब ये जो छह हैं, plan, capture, manage, analyse, archive and destroy, ये हो गए डेटा के लाइफ साइकिल के। Ask, prepare, process, analyse, share and act, ये हो गए data analysis के लाइफ साइकिल के। तो होपफुली ये दो चीज़ें आपको याद रहेंगी, क्योंकि हर कंपनी के अंदर इन दोनों चीज़ों का जो मेयार है, जो प्रोसेस और जो स्टेप्स हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंस के हामिल होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।